Hello बच्चों, let's see the question. The question says that why is tossing a coin considered to be a fair way of decide, deciding which team should choose ends in a game of cricket? तो यहाँ से हमको बोला है टॉसिंग कॉइन को एक फेयर वे क्यों माना जाता है deciding which team should choose ends. Okay, जो कि कोई भी टीम जो cricket में चूज़ करती है गेम को कि हमें बैटिंग करनी है बॉलिंग करनी है, अ, उसको फेयर क्यों माना जाता है, उस वे को फेयर क्यों माना जाता है, इस बात पे हमको डिस्कशन करना है। ओके, हमको बताना है ऐसा क्यों है। तो सबसे पहले यहाँ पे की कॉन्सेप्ट क्या होगा ये हम बोल देते हैं। तो की कॉन्सेप्ट यहाँ पे प्रोबेबिलिटी का बनेगा। अब प्रोबेबिलिटी यूज़ होगी यहाँ पे, तो प्रोबेबिलिटी बेसिकली क्या होती है हमारे पास, number of favourable outcomes, number of favourable outcomes, ये फॉर्मूला होता है प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करने का, and divided by number of total outcomes होगा, नंबर ऑफ टोटल आउटकम्स। तो यहाँ से अब हम क्या कर सकते हैं, देखो सबसे पहले हमारे पास हेड, अ, कोई भी कॉइन है तो उस पर हेड आ सकता है या टेल आ सकता है, दो कंडीशंस बन सकती है। तो नंबर ऑफ टोटल आउटकम्स की बात करें, नंबर ऑफ टोटल आउटकम्स ये हमारे पास कितने हो जाएंगे, टू हो जाएंगे। अब इनमें probability of getting, probability of getting head हम देख लेते हैं। तो getting head is equal to कितना हो जाएगा, यहाँ से वन बाई टू हो जाएगा। और प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग टेल क्या हो जाएगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग टेल ये हमारे पास ये भी हाफ हो जाएगा। दोनों की प्रोबेबिलिटी हम सेम हो जाएगी, तो हम क्या बोल सकते हैं, दोनों इक्वली लाइकली इवेंट्स हो गए। तो अब हम यहाँ से क्या बोल सकते हैं कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि दोनों की प्रोबेबिलिटी सेम है। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं, अ, यहाँ से हम बोल सकते हैं, यहाँ से हमने देखा कि ये दोनों इक्वली लाइकली आउटकम्स हो गए। तो the probability, the probability of occurrence, occurrence of both, the both is same. तो प्रोबेबिलिटी जो है वो दोनों की क्या है, सेम है। Hence a coin is a fair option to decide, to decide which team will choose ends in the game.
ये क्लियर हो गया। तो यहाँ से ये रीज़न है हमारे पास में कि क्यों हम फेयर कॉइन का यूज़ करते हैं किसी भी आ, किसी भी cricket मैच में टॉस करने के लिए। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ से इसका आंसर हो जाएगा, ये रीज़न हमने यहाँ पे लिख दिया। I hope you understood it well. Good luck, thank you.